देखो फॉर्थ जनरेशन की जो हुंड़ाई की टक्सन है वो रेडी है इंडिया में लॉंच के लिए हलाकि इसको रेसंटली स्पाइड किया जा चुका है डीलर्शिप याड पर ग्लोबल मारकेट में फॉर्थ जनरेशन टक्सन को सप्टेंबर 2020 में लॉंच किया था लेकिन इंडिया में इसकी लॉंचिंग बागे थी तो यहाँ पर अभी इसकी लॉंचिंग भी बहुत करीब आ चुकी है तो इस वीडियो के अंदर में अपकमिंग यानि फॉर्थ जनरे ठोड़े से अलग रहने वाले है जयसे कि अपकमिंग तक्सन की लेंद्ध रहेगी 4500 mm की जोकी क्रण्ट मॉडल की मुकाबले 20 mm ज्याद रहेगी इसके अलावा इसकी विड्थ 1,865 mm की रहेगीھ जोकी कर zrobić म्लॉड की मॉकाबले 15 mm ज्याद रहेगी और इसके हाइड 1665 mm की रहने वाली है जो कि करन्ट मॉडल की मुकाबले 5 mm जादा रहने वाली है तो यहाँ पर नई टक्सन की हाइड भी जाधा रहेगी वेट और लेंद भी जादा रहने वाली है इसके अलवा अगर में इंजन स्पेसिफेकेशन की बात करो तो इसके अंदर गलोबल मारकेट में अ अल्वि lane का स्टीम दिया जाता है लेकिट अपकमिंग तक्सन के अंदर भी हमें अव्लिर ड्राइव का स्टीम देखने को मिल जाएगा वही अगर मैं एक्स्टरेर लुक की बात करो तो इसका फ्रन्ट फीशया में थोड़े से यूनिक लगते हैं और इसके एर डैम के अंदर आपको फूल अलेड़े हैं लाट का सेटप भी देखने को मिल जाएगा इसके फ्रंट ग्रेल्स के ऊपर आपको क्रोम के बार्स मिलेंगे इसके अलावा डियोल टॉर्ण बंपर का इस्तमाल इसके फ्रंट के अंदर देखने को मिल जाएंगे इसका स्लोपिंग रूफ लाइन भी काफी जदा बढ़िया है और इसका रियर का फीशा आप देख सकते हैं इसके रियर के फीशा में काफी बड़ी अलेडी टेलाइट का इस्तमाल किया हुआ है जो की मेजर अट्रेक्शन है इसे कार के अंदर दिखने में काफी जदा अट्रेक्टि और अग्रेसिव लगती है इसके अलेड़े टेलाइट यह इंडियर माकेट में लांच होने के बाद डफिनिटली तबाही मचाने वाली है वही इसके इंटेर फीचर्स के अगर में बात को दो इसके इंटेर में काफी कमाल के उफर किये जएगे जैसे कि इसके अंदर आपको completely new dashboard मिलने वाला है as compared to current model इसके अलावा इसके अंदर entertainment के लिए 10.25 इंच का बड़ा टचस्क्रीन इंफोर्टमान सिस्टीम ऑफर किया जाता है हलाकि क्रेटा के अंदर भी आपको same size का टचस्क्रीन इंफोर्टमान सिस्टीम मिलने वाला है और टक्सन के अंदर भी same size का टचस्क्रीन इंफोर्टमान सिस्टीम दिया जाता है इसके अलावा ड्राइवर के लिए फूल डिजिटल इंस्टुमेंट कॉंसल इसकार के अंदर ऑफर किया जाएगा इसके अलावा multifunction steering wheel का option भी हमें इसकार के अंदर देखने parking brake लेधर अपोल्स्टी और लेधर के सीद्स भी हमें इसकार के अंदर देखने को मिल जाएगे इसके अलावा अच्छे कासे फीचर हुंडा की टक्सन के अंदर ऑफर किये जाएगे हुंडा कंपणी नई टक्सन को मार्च 2022 तक इंडिया में लॉंच करेगी हालाकि अगले म बेस मोडल की एक्ष्ण प्राइज और करेंट मोडल का टॉप वीरियंट 27.47 लाक रुपेस तक चला जाता है तो जो फूर्थ जेंडरेशन टक्सन रहने वाली है उसकी कीमत लगबगर 23 लाक रुपेस से शुरू हो सकती है बेस मोडल की एक्ष्ण प्राइज आपको हुंड हुआ